नमस्कार दोस्तों and welcome back to the channel, I hope you guys are doing well, मेरा नाम है जगदीश और फिर से एक बर आप सभी का स्वागत हैं, आपके अपने चैनल Automobile DNA दोस्तों आज की इस वीडियो में हम Tata की Nixon और Hyundai की Venue को compare करने बाले हैं, दोलों ही बहतरीन प्रोडाक्ट है अपने segment में, बहुत ही अच्छे units ने बिखते हैं और काफी अच्छे features भी offer करते हैं, on and average अगर हम Venue की last year की sales figure को देखे तो हर महीने तक्रीबर इसके 6000 units sale हुए हैं, safety के अलावा दोनों ही गाडियों में आपको exterior, interior, infotainment, instrument panel, comfort and convenience में, दोनों ही गाडियां लगबग बराबर features आपको offer करती हैं, ऐसा कोई भी feature नहीं है जो इन दोनों गाडियों में आपको नहीं मिलेगा, वहीं पर कुल मिला कर 6 ऐसे features हैं जो आपको Venue में मिल जाएंगे, ल width में और height में Venue से काफी बड़ी है, उसकी वज़े से ये थोड़ी ज्यादा spacious भी है, और definitely build quality और safety की वज़े से Nexon यहाँ पर बाजी मारती हुई नजर आती है, इस वीडियो में दोस्तों जो भी prices में coat करूंगा, वो सारे के सारे prices एक शोरूम कॉस्ट मुंबई होंगे, अ अभी चीज़ों को गौर से सुनने के बाद में यह आपको decide करना है कि आपको अपने लिए अपनी जरूरत के हिसाफ से Tata की Nexon लेनी है या Hyundai की Venue खरीदनी है, तो चलिए जान लेते हैं, शुरूआत करते हैं दोस्तों pricing से, Hyundai Venue, petrol में आपको मिलती है 1L turbo charge petrol engine manual में S6 optional, यह आ 17,15,500 रुपीज में, डीजल की अगर हम बात करें तो Hyundai Venue आपको मिलेगी 1.4L manual diesel engine, SX optional variant आपको मिलेगा 10,89,000 रुपीज का, निक्सों की अगर हम pricing की बात करें तो निक्सों में आपको मिलता है 1.2L turbo charge petrol engine, manual में XZ Plus optional variant along with dual tune roof will cost you 10,60,000 रुपीज, वहीं पर 1.2L petrol AMT, XZA Plus along with dual tone roof will cost you 11,80,000 रुपीज, डीजल की अगर बात करें तो निक्सों में आपको मिलता है 1.5L diesel manual engine, XZ Plus optional variant with dual tone roof will cost you 12,10,000 रुपीज, दोनों गाडियों में यहाँ पर एक बहुत ही major difference है जो आपको सोचना पड़ेगा और उस पर गौर करना पड़ेगा जब आप अपने लिए गाड़ी चूज करेंगे वो है दोस्तों वेन्यू में आपको automatic transmission में DCT मिलता है dual crutch transmission वही पर Nexon में आपको AMT मिलता है और यह बहुत ही बड़ा difference है अब मुड़ते हैं गाड़ियों के engine power figures की जानकारी लेने के लिए वेन्यू में आपको मिलेगा 1L turbo charge petrol engine manual और DCT दोनों में यह generate करगा 120 PS की power with 171 Nm का torque वही पर इसमें आपको 1.2L का naturally aspirated petrol engine भी मिलता है which will produce 83 PS की power with 115 Nm का torque डीजल में वेन्यू offer करती है 1.4L diesel engine which will produce 90 PS power with 220 Nm का torque नेक्सोन की जहां तक बात है नेक्सोन में आपको मिलता है 1.2L का turbo charge petrol engine manual और AMT दोनों में यह आपको मिलेगा 120 PS की power and 170 Nm torque के साथ में 1.5L diesel engine नेक्सोन में आपको offer करता है 110 PS की power with 260 Nm का torque अब बात कर लेते हैं बाकी सारी चीजों के बारे में शुरुआत करते हैं Venue में कौन से ऐसे 6 features हैं जो आपको Nexon में नहीं मिलते हैं सबसे पहला feature जो आपको Venue में मिल जाता है लेकिन Nexon में देखने को नहीं मिलता है वो है leather plus premium fabric seat uphold stream Nexon में आपको leather seats नहीं मिलेंगे उसमें आपको केवल premium fabric seats का option ही मिलता है despite आप 12,10,000 रुपे top end variant के लिए खर्च कर रहे हैं दूसरा feature है air purifier Hyundai की लगबग हर एक गाड़ी में आपको ये option देखने को मिल जाता है लेकिन Tata की Nexon में किसी भी तरीके से आपको air purifier का feature नहीं मिलता है तीसरा feature जो की Hyundai की Grand IT Nios लेकर उसके उपर की सभी गाड़ियों में मिलता है वो है wireless phone charging ये feature भी आपको Nexon में देखने को नहीं मिलता है चौते feature की अगर हम बात कर लें दोस्तो तो venue में आपको fog lamp projector मिल जाते हैं वहीं Nexon में आपको projector fog lamps नहीं मिलते हैं पांचवा feature है दोस्तो safety के तौर पर venue में आपको 6 airbags मिलते हैं वहीं Nexon में आपको top end variant में भी केवल dual airbags मिलते हैं लेकिन उसके अलावा कई सारे top notch safety features आपको मिलते हैं Nexon में जो venue में नहीं मिलेंगे चटा feature है दोस्तो venue में आपको fuel economy Nexon से थोड़ी बहतर मिल जाएगी अब बात करते हैं उन सारे features की जो आपको Nexon में मिलेंगे लेकिन वो features आपको venue में देखने को नहीं मिलते हैं शुरुआत करते हैं पहले feature से और सबसे पहला feature है दोस्तो 209 mm की ground clearance venue में आपको cable 195 mm की ground clearance मिलती है in comparison to Nexon दूसरा feature है दोस्तों Nexon में आपको 4 carry bag hook मिलते हैं boot में उसके अलावा hand bag hooks मिल जाते हैं cabin के अंदर और co driver के foot wheel के पास में as well as B pillar पर जो आपको venue में नहीं मिलेंगे तीसरे feature के अगर आप बात करें तो Nexon में या फिर Tata की लगबग हर एक गाड़े में आपको nowadays flat bottom steering wheel मिलती है जो आपको venue में नहीं मिलेगी चौता feature है दोस्तों जो Nexon offer करती है वो है 15 liter का uniquely designed multi utility cool club box जिसमें आपको 2 cup holder, wallet holder, pen holder and visiting card और a credit card holder का option मिल जाता है पांचवा feature है Nexon में आपको मिलते हैं आगे के दोनों doors में umbrella holders जो venue में आपको नहीं मिलेंगे छटा feature है दोस्तों जो आपकी driving को बहुत ज्यादा comfortable बना देता है वो है multi drive modes Nexon में 3 modes मिलते हैं एक है eco, city and sports जो venue में आपको नहीं मिलेंगे साथवा feature Nexon ओफर करेगी आपको वो है rain sensing wipers जो आपको venue में देखने को नहीं मिलते हैं आठवा feature है दोस्तों Nexon में आपको smart variable key मिलेगी जैसे कि एक smart watch आता है जो आपको venue में नहीं मिलेगा 9 फीचर जो Nexon आपको ओफर करेगी वो है express cool fast AC cooling feature 10 फीचर मुड़ते हैं infotainment की तरफ दोनों ही गाड़ियों में बहतरी music system आते हैं लेकिन अपनी sound quality की वज़े से और harmon का system होने की वज़े से Nexon वाला harmon system यहाँ पर बाजी मार ली जाता है और इसमें आपको मिलता है AM, FM, USB, Oxygen, iPod connectivity के अलावा call logs for incoming, outgoing and miss call का option as well as आप call reject कर सकते हैं SMS के option के साथ में उसके अलावा you also get a call conference facility in Nexon music system जो आपको venue में नहीं मिलती 11 फीचर के अगर हम बात करें तो venue में आपको मिलते हैं 6 airbag, ABS, EBD, electronic stability control, vehicle stability management, hill assist control, reverse parking camera sensors and projector fog lamp safety में आपको venue में इतने ही features मिलते हैं लेकिन अगर हम Nexon की बात करें तो Nexon इन सभी features के अलावा आपको कुछ और additional top notch safety features offer करती हैं जैसे कि electronic brake pre-fill का feature यह आपको venue में नहीं मिलेगा बारवा feature हैं दोस्तों Nexon offer करती हैं वो है emergency brake assist यह feature भी आपको venue में देखने को नहीं मिलता तेरवा feature है दोस्तों roll over mitigation चौधवा और आखरी feature जो Nexon आपने साथ लेकर आती है वो है Global NCAP 5 star safety ratings I am sure आप सभी को पता है कि Nexon भारत की पहली ऐसी गाड़ी है इसे सबसे पहले 5 star safety ratings Global NCAP से मिली थी उसके बाद में launch से पहले ही अल्ट्रोस को भेज के Tata ने एक और नया benchmark बाकी सारे manufacturers के लिए sit कर दिया है इस सारी details को जानने के बाद आपको ये सोचना है कि अपने जरुरत के हिसाब से आपको venue लेनी है या फिर Tata की Nexon को लेना है आज के लिए इतना ही दोस्तों मेरे हिसाब से safety और build quality की वज़ों से Nexon definitely एक बहतर और ज्यादा value for money product यहाँ पर नजर आता है और बाजी मार ली जाती है इस बारे में आप क्या सोचते हैं ये मुझे comment box में comment करके लिखना बिल्कुल भी ना भूले मैं उमीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ने facebook और whatsapp पर share करना बिल्कुल भी ना भूले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे subscribe करना और bell icon के बटन को all notification के साथ दबाना बिल्कुल भी ना भूले और हमेशा की तरह जब तक हम मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए सुरक्ष चलिएगा सुरक्षा नियमों का पालन कीजिएगा अपनी और दूसरों के जान की रक्षा कीजिएगा धन्यवाद दोस्तों